अब इस वीडियों बात करने वाला हूँ स्टेट वाइज आयूश की क्या कट आफ रही थी लास्ट इयर और इस साल क्या एक्सपेक्टेड है गोर्मेंट कोलेजिस के लिए भी प्रावेट कोलीजिस के लिए भी तो जो लोग που चैनल पे नहीं हैं वह्यूख चैनल को सब्तराइब करें वीडियो के करें ऑर अपने फेरेंज दहुर शेर करें इन सभी counseling का पूरा process, पूरा step-by-step guidance यहाँ पर दिया जाता है और उसके साथ ही paid counseling भी कराई जाती है, just thousand rupees में पूरा counseling का guidance आपको दिया जाता है, तो जो लोग भी join करना चाते हैं, वो join कर ले, link नीचे description में दिया है, और इससे पहले जो videos थी, उसमें मैं already बात कर चुका हूँ all India quota की, क्या cut-off रहेगी, expected rank के हिसाब से, क्योंकि जो result आया है, और जो पहले हम marks के हिसाब से calculate कर रहे थे, वो बिल्कुल change हो गया है, क्योंकि बहुत बड़ा need का scam इस बार रहा है, NTA की तरफ से, बहुत सारी चोड़ियां पकली जा रही हैं, videos viral हो गई हैं, जिस तरीके से paper पर लीक हो गया था पहले ही, उसमें कई सारी वीडियोस इस्टूडेंट्स नो मेरे पास साथ शेयर की हैं, जिसमें जो टेलिग्राम पर जो paper शेयर हुआ था, उसकी भी वीडियोस है, हाला कि इसके खिलाफ हम भी पूरी जो कर सकते हैं, अपनी तरफ से कर रहे हैं, कई वी वीडियो, तो यह बहुत ही positive point होगा students के लिए, क्योंकि अगर धुरूब रहे ही कि इस पर कोई वीडियो आई, तब कुछ ना कुछ हो सकता है, अधर्वाइस सब कुछ ऐसे ही दबा रहे जाएगा, इसलिए सब इस student अपनी आवाज उठाएं, और बहुत सारी student की query क्योंग तो सबसे पहले यहाँ पर UPIUS के बात करेंगे, तो सबसे पहले private college के लिए बात की जाए, तो private में UP के अंदर बहुत सारे private colleges हैं, और एक hub माना जाता है, अच्छे colleges भी हैं, और कुछ खराब भी हैं, तो आपको एक अच्छे college में admission लेने के लिए पूरा college के बारे में जानना हैं, जिसमें भी admission ले रहे हैं, और एक और चीज़ यहाँ पर security के आप नाम पर कई सारे colleges बहुत जादा amount लिया जाता है, तो यह जान लें, जो इस भी college में आप admission ले रहे हैं, वहाँ पर security बगारा बहुत जादा ना हो, और अगर cutoff marks की बात की जाए, तो private में UP के अंदर qualifying marks पर मिल जाता है, मैं qualifying marks आपको दिखा देता हूं, तो यह है qualifying marks, general EWS से अगर आप belong करते हैं, तो 164 marks, OBC SCST से belong करते हैं, तो 129 marks, unreserved EWS, PWD से 146 marks, SCST, PWD 139 marks, अगर इतने marks यह से उपर हैं, तो आप private के लिए apply कर सकते हैं, चाहें MBBS, चाहें आप BMS के लिए कर रहे हों, BMS के करने हों, BMS के लिए, वो आराम से qualify पे मिल जाता है, UP के अंदर, और अच्छे colleges भी just qualify पे मिल जाते हैं, तो जो लोग भी चाहते हैं, करने participate, और अगर information चाहते हैं, paid counseling के तुरू, तो यह join कर सकते हैं, नीचे description में link दिया है, उसके बाद यहाँ पर UP के जो government colleges हैं, उनकी cut-off देख लेते हैं, और उसके बाद जो एक दो और state का cover कर लेंगे, क्योंकि एक ही वीडियो में सब को cover नहीं किया जा सकता, तो यह part one video रहेगी, और उसके बाद आने वाली वीडियो में cover कर लेंगे, जैसे जैसे student की query होगी, other state के student comment box में बता देना है, कि sister की और वीडियो हमे ही हुआ था, क्योंकि UP के अंदर, last year cutoff high रही थी, इसका reason मैंने पिछली वीडियो में बताया था, जो UP आईश्प बनाई थी, उसमें बताया था, कि UP के अंदर total 563 BAMS की seats थी, government की, लेकिन last year जो permission मिली, सिर्फ 365 को permission मिली थी, तो आप देखेंगे, लगबग 35-40% यहाँ पर seats हैं, वो कम हो गई थी, जिसकी वज़े से cutoff BAMS की बहुत जादा high गई, और जब BAMS की cutoff high गई, तो students ने फिर BAMS मिलिया, तो BAMS की cutoff भी high गई, और BAMS मिलिया, तो BAMS की cutoff high गई, तो यहाँ पर यह जो cutoff आपको BAMS की दीखेंगी, यह बहुत high देखने को मिलेगी, यह जो cutoff है, इसके हिसाब से बिल्कुल नहीं रहेगी इस बात, पूरे chances हैं कि full seats add हो जाएं, full seats अगर add हो जाती हैं, तो जो all India की cutoff थी, जैसे general category के लिए लगबग 80-85,000 all India ring, अगर उसके आसपास तक आपकी है, तो expect कर सकते हैं, UP quota से भी आपको government का BMS college मिल जाएगा, तो इस इस तरह से आप add speed कर सकते हैं, और जो कोईरी हो, आप मीचे बता देना, मैं रपड़ाई करने की उपोशिश करूँगा, तो यहाँ पर पहले मैं cutoff बता देता हूँ, अलग-अलग category की, सबसे पहले, यह वाई मतलब आयरुवेदा, BCEA, यानि OBC, X-Servisemen, Army के बात की जाए तो यह है, closing rank आपको यह वाली देखनी है, तो BCEA से 75,646, BC Freedom Fighter से 11,5,447, OBC Girl के बात की जाए, 69,040, OBC Open, 69,226, EWS Girl, 69,824, EWS Open, 62,407, SC X-Servisemen, Army 4,38, SC Girl की बात की जाए, 1,89,980, SC Open की बात की जाए, 1,94,622, ST Girl की बात की जाए, 5,46,947, ST Open से बात की जाए, 6,90,586, और Unreserved Ex-Servisemen की बात की जाए, तो 81,678 पर यह last seat मिली थी, last year, और फिर उसके बाद Unreserved Girl की बात की जाए, तो 53,973, और Unreserved Open से बात की जाए, तो 55,335, All India Ring पर last seat मिली थी, यहाँ पर देखे हैं तो cut-off काफी high रही तो इसका reason यही था, लगबग आदी-आदी seats हो गें थी, जिनको permission मिली थी last year, उसकी वज़े से cut-off बहुत हाई रही थी, BMS की भी, BHMS की भी, BOMS की भी, लेकिन अगर आपकी general category से 80-90,000 तक भी All India Ring है, तो अपने आपको safe मान सकते हैं, कि अगर पूरी seats एड़ हुई तो आप लास्ट यहर भी कम रही, मतब अधर स्टेट और All India Gota को देखे हैं तो कम ही रही थी, और UP के अंधर कम रहती है, BHMS की बहुत जादा कम भी रहती है, लेकिन लास्ट यहर थोड़ी सी हाई रही थी as compared to जो उससे पहले रहती थी, BCEA यानि OBC एक सर्विसमेन आदमी के बाद क 3,10,800 EWS एक सर्विसमेन आर्मी, 2,89,505 EWS गल की बाद की जाए, 3,12,905 हो मतलब यहाँ पर होमियोपेथी के चलने हैं सभी कॉलेजिस और EWS ओपन की बाद की जाए, 3,28,197 और SC एक सर्विसमेन आर्मी की बाद की जाए, तो 9,46,898 SC गल की बाद की जाए, तो 3,96,636 All India रह की जाए, आपको मार्क्स बिलकुल नहीं देखने हैं क्योंकि यह जो मार्क्स में बिलकुल चेंज हो गए हैं, NTS तरह का स्कैम की आप क्या ही कहें, SC ऑपन की बाद की जाए, तो 4,9,196 ST ऑपन की बाद की जाए, तो 9,90,985 अन्रिजर्व्ट एक सर्विसमेन आर्मी की की जाए, 2,30,043, अन्रिजर्व्ट ओपन की बाद की जाए, 2,40,915, अन्रिजर्व्ट पी डव्लु एक की बाद की बाद की जाए, 8,66,833, फिर उसके बाद आ जाता है, UN यानि यूनानी क्या, BOMS के टोटल दो कोलेजिस, UP के अंदर हैं, एक लगनों वाला, एक माच, OBC Open के बाद की जाए, 1,68,154, EWS गल के बाद की जाए, तो यहाँ पर 1,58,404, EWS Open के बाद की जाए, 1,89,890, S.C. गल के बाद की जाए, 2,76,387, 6,74,730, अन्रिजर्व्ट गल के बाद की जाए, 1,31,647, और अन्रिजर्व्ट से, सोरी, अन्रिजर्व्ट ओपन के बा को ये बिल्कुल कंफर्म नहीं है, इससे कम All India Rank पर भी, यानि इससे अगर कम माक्स भी आपके हैं, ये जो All India Rank है, इससे जादा आपकी All India Rank है, तब भी आपको सीट मिल जाएगी, क्योंकि लास्ट ये जो सीट थी, वो कम थी, तो मैं जरूर कमगा, इससे अगर जादा भी आ अन्रिजवड ओपन से बात की जाए, एक लाग पिचासी हजार शेसो बासाट ओल इंडिया रिंग पर लास्ट ये मिल गया था, आपको माक्स बिलकुल नहीं देखने हैं, क्योंकि जो माक्स कसे नहीं पूरा चेंज हो गया है, आपको All India Rank देखनी है, अन्रिजवड फीमेल पन की बात की जाए, तो 1,82,601 ओल इंडियारिंग, अन्रिजवड ओपन से बात की जाए, 1,99,896, OBC की बात की जाए, एक लाग 8,86,676, OBC, स्टी ओपन से बात की जाए, तो 5,27,295, और EWS ओपन से बात की जाए, 1,97,816, और EWS फीमेल से बात की जाए, एक लाग नब्वे हजार आठ सो उनतर ओल इंडिया रिंग पर बीएमस का गवर्रमेंट पॉलिज मिल गया था बीएजमस की बात की जाए तो अन्रिजर्ड ओपिन से दो लाग चार सो सोला ओल इंडिया रिंग पर मिल गया था मांक से भी देखनी। इलग बिएस से दो लाग आठ QI 154 अलिग पर मिल गया था OBC female से दो लाग 575 अलिग पर मिल गया था S.C.C. से चार लाग 58756 अलिग पर मिल गया था S.C. से female से चार लाग 12,590 अर S.T. open से पांचलाग 12,245 S.T. female से पांचलाग 89,762 तो इसमें अगर 10-20,000 आपकी रिंग जादा भी है तब भी कांसलिंग में ज़रूर पाइटिस्पेट करें क्योंकि हो सकता है कि किसी particular year में number of candidate particular category के जादा हो और दूसरी बार में अगर आपकी category के कम है तो जाहिर सी बात है cut-off कम जाएगी तो एक बार पाइटिस्पेट करने में कुछ नहीं जाता है पाइटिस्पेट कर लें BOMS की बात की जाए तो अन्रेजर्व्ड ओपन से 2,66,656 अन्रेजर्व्ड फिमेल से 4,19,310 OBC open से 6,85,850 OBC female से 3,85,004 नहां पर देखेंगे तो female और open में ही काफी फर्ख यहां पर देखने को मिलेगा तो इसलिए अगर आपके इससे थोड़ी जादा भी cut-off है तब भी आप पाइटिस्पेट कर लो SC open से बात की जाए 12,04,631 ओल इंडियर्ग पर मिल गया था SC female से 5,04,733 ST open से 8,12,599 ओल इंडियर्ग पर मिल गया था SC female से बात की जाए तो 7,69,635 ओल इंडियर्ग पर मिल गया था EWS open और female की बात की जाए तो open से 6,89,730 ओल इंडियर्ग और female से 5,44,45 ओल इंडियर्ग पर सीट मिल गई थी फिर उसके बाद MP में private की बात की जाए तो unreserved open से अगर आपके 140 marks थे last year मतलब qualify से 24 नमबर उपर last year 137 पर cutoff थी जनरल की तो अगर 140 भी थे तब भी यहाँ पर college मिल गया था तो इस बार अगर आपके 170 गया स्वास भी marks है तो आराम से आपको general से seat मिल जाएगी BHMS में भी unreserved open से 140, female से 144, BMS में 137 और unreserved female से 242 यानि just qualify है तब भी आप यहाँ पर participate कर लो देखेंगे तो काफी low cutoff यहाँ पर गई थी आराम से आपको मिल जाएगी किसी भी category के आप just qualifier भी बहुत जादा chance से कि आपको seat मिल जाएगी private की तो यहाँ पर इस तरीके से दो state हो गए उसके बाद जो अगला state हम discuss करेंगे वो है हर्याना यूज काउंसलिंग का और क्योंकि वीडियो बहुत जादा लंबी ना हो तो यही last रखेंगे राउंड बन में BMS की बात की जाए तो अन्रिजर्वट से 70,508 ओल इंडिया रिंग पर मिल गया था आपको माक्स नहीं देखने राउंड टू में अन्रिजर्वट से 60,266 राउंड थरी में 74,926 और राउंड फोर में 77,083 ओल इंडिया रिंग पर मिल गया था तो इस बार के लिए अगर आपकी 80 से लेकर 85,000 तक भी जनरल से ओल इंडिया रिंग है तो पाटिस्पेट कर लेना राउंड बन में EWS से बात की जाए 85,574 राउंड टू में 76,789 और राउंड थरी में 85,598 और राउंड टू में 87,749 राउंड थरी में 83,354 और राउंड फोर में 91,845 ओलेनेर एक बजो मिल गया था फिर उसके बाद अगला SC कडिगरी से बात की जाए 29,811 राउंड टू में बात की जाए 1,49,833 राउंड थरी में 2,18,726 राउंड फोर में 2,15,530 SCD में बात की जाए 2,69,071 फिर राउंड टू में बात की जाए 2,25,683 और राउंड टू में बात की जाए 2,78,943 और राउंड फोर में SCD में उसके झालने àम गलाए ребा y में बात की जाए में बात की जाए 1,25,영 काए 1,18,988 राईंड बात की जाए 1,25, 5000,Hoë 2, greatly में बात 2,900, Bennett बात की जाए 1,25,683 जाए 2,90, dessus में यांशर सक्ष जाए 2,75,। झाल झाल